Hello friend, welcome to the Uttarakhand classes. तो uttarakhand के अंदर भारत का सबसे ऊंचा हर्बल गार्डन यहाँ पे स्थापित किया गया है। तो जानेंगे आगे वीडियो में कि ये हर्बल गार्डन जो है ये कहाँ पे स्थित है और इस गार्डन में किस किस प्रजाति के जो है मेडिसिनल प्लांट आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। तो जो भी इस चैनल में फर्स्ट टाइम आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें और आप इसके अलावा मुझे जो है टेलीग्राम में भी आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। तो दोस्तों हर्बल पार्क्स क्या होते हैं, what are the herbal parks? देखो, आयुर्वेद को बढ़ाने के लिए, आयुर्वेद को बढ़ाने के लिए जो गवर्नमेंट्स होती हैं वो हर्बल पार्क्स डेवलप करती हैं। जैसे कि हमारे प्राचीन काल से ही जब किसी को कोई बीमारी हो जाती थी तो इसका इलाज जो किया जाता था वो किया जाता था जड़ी बूटियों के द्वारा। तो उस टाइम तो कोई एलोपैथिक मेडिसिन हुआ नहीं करती थी, तो वो जड़ी बूटियों के द्वारा जो है इलाज किया जाता था। तो इन्हीं जो, जो हमारी ये जो ट्रेडिशनल जो हमारा वे है आ, इलाज करने का किसी भी रोग का, तो इसको बचाए रखने के लिए जो है गवर्नमेंट क्या करती है, हर्बल पार्क्स को डेवलप करती है। ठीक है, तो गवर्नमेंट इसको प्रोटेक्ट और प्रिजर्व करने के लिए इस तरह के मेडिसिनल प्लांट को जिसे रोगों का उपचार किया जाता है तो उनको बचाने के लिए जो है हर्बल पार्क्स डेवलप करती है। तो अब जानेंगे हम आगे कि ये हर्बल पार्क्स एक्चुअली में ये बनाया कहाँ गया है, क्यों इसे हाईएस्ट कहा गया है कि ये भारत का सबसे हाईएस्ट है। तो बिल्कुल आप यहाँ पे मैप में भी देख रहे होंगे, बिल्कुल ये आपका Badrinath से आप तीन किलोमीटर की आप दूरी यानी ऊपर की साइड नॉर्दर्न साइड में जाएंगे तो आपको यहाँ पे Mana विलेज दिखाई दे रहा होगा। बिल्कुल ये यहीं पर ही बनाया गया है। ठीक है, ये आपका जो है Mana विलेज जो है करीब ग्यारह हज़ार फीट, ग्यारह हज़ार फीट की ऊंचाई पे ये स्थित है Mana गांव, जिसको कि भारत का सबसे अंतिम गांव भी बोला जाता है। तो इसीलिए इस हर्बल गार्डन को है भारत का सबसे ऊंचा हर्बल पार्क कहा गया है। Mana विलेज जैसा कि आपको पता है ये चमोली डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है uttarakhand के अंदर। इसके बाद आपको इंडिया और चाइना का तिब्बत बॉर्डर पड़ता है, मतलब उसके बाद तो कोई भी आ, क्या बोलते हैं, कोई भी गांव नहीं है। सबसे आखिरी गांव जो है Mana गांव है। उसके थोड़ा सा आगे जाने के बाद आपको जो है बॉर्डर दिखाई देगा इंडिया और चाइना का। उससे पहले तीन किलोमीटर पहले, जैसा कि मैंने आपको यहाँ मैप पे दिखाया था, तीन किलोमीटर पहले आपको क्या मिलेगा, Badrinath का टेम्पल दिखेगा, जिसे भगवान विष्णु जी का मंदिर कहा जाता है।
तो यहाँ पे उत्तराखंड का जो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट है तो उसने जो है इस पार्क को यहाँ पे डेवलप किया है तीन एकड़ की ज़मीन पे। यहाँ पे आप देख सकते हैं, बिल्कुल यहाँ पे लिखा गया है कि herbal park over three एकड़ ऑफ द लैंड, तीन एकड़ ज़मीन में ये जो है इसको बनाया गया है। ये जो ज़मीन थी ये Mana की जो वन पंचायत है, इस गांव की जो वन पंचायत है उनके द्वारा ये दी गई थी ज़मीन, तीन एकड़ की भूमि जो कि फॉरेस्ट डिपार्टमेंट को दी गई थी, वहाँ पे उनके द्वारा ये डेवलप किया गया है अंडर द कैंपा स्कीम के तहत। कैंपा का मतलब होता है compensatory afforestation fund act scheme. तो इस स्कीम के तहत जो है इस पार्क को डेवलप यहाँ पे किया गया है। तो यहाँ पे इसके बारे में हम जानते हैं कुछ फैक्ट्स। तो इस पार्क में करीब 40 ऐसी प्रजातियां हैं, किसकी, इन मेडिसिनल प्लांट की, इन जड़ी बूटियों की यहाँ पे 40 प्रजातियां आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी। ये सारी की सारी जो 40 प्रजातियां हैं आपको इन्हीं हिमालय रीजन में आप ये पाई जाती हैं। तो यहाँ पर इस पार्क में ये जो 40 प्रजातियां हैं इन्हीं को यहाँ पे जो है वो लगाया गया है। यहाँ पे आई यू सी एन, जिसको international union for conservation of nature कहा जाता है, और उत्तराखंड का स्टेट बायोडाइवर्सिटी बोर्ड, तो इनके द्वारा ये कहा गया है कि ये जितनी भी जड़ी बूटियां हैं जो कि इस पार्क में है, तो ये सारी जड़ी बूटी जो है या तो ये अब विलुप्ति के कगार में, या तो ये ख़त्म होने के कगार में बिल्कुल है, या ये कहीं कहीं पर है भी तो बहुत ही कम मात्रा में ये बची हैं। तो इस तरह की जो जड़ी बूटियां हैं इनको जो है बचाना बहुत ज़रूरी है। तो इसीलिए जो है इस पार्क का यहाँ पे डेवलप किया गया है, किसके, उत्तराखंड फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के द्वारा यहाँ पे डेवलप किया गया है। तो इस पूरे पार्क को जो है चार सेक्शन में बांटा गया दोस्तों, ठीक है। यहाँ पे इस पूरे पार्क को, बहुत बड़ा पार्क है, तीन एकड़ की ज़मीन पे है, तो इसे चार सेक्शन में बांटा गया है। देखो पहले सेक्शन पे यहाँ पे आपको जो है वो सारे मेडी प्रजाति देखने मिले को मिलेगी जो कि Badrinath से एसोसिएट करती हूँ, ठीक है, जो कि भगवान विष्णु जी का, जैसे मैंने आपको बताया कि उनका ये मंदिर है। तो यहाँ पे जो Badrinath से जुड़ी जितनी भी वृक्षों की प्रजाति है वो यहाँ पे शामिल है, जैसे बद्री तुलसी, बद्री बेर और बद्री वृक्ष और भोजपत्र, भोजपत्र जिसको एक पवित्र वृक्ष भी कहा जाता है। यहाँ पे आपको पहले सेक्शन में ये आपको देखने को यहाँ पे मिलेगी बद्री तुलसी। ये जो ये जो मेडिसिनल प्लांट है इसको आप साइंटिफिकली से ओरिगैनम वल्गरी बोला जाता है, ठीक है। तो ऐसा रिसर्चरों का मानना है कि इस प्लांट की कई ज़्यादा जो है कई ज़्यादा जो है मल्टी मेडिसिनल बेनिफिट है, कई सारे रोगों में इसका उपचार किया जाता है बद्री तुलसी का, तो बहुत ज़्यादा मेडिसिनल इसके बेनिफिट है इस प्लांट के। इसके अलावा आप बद्री बेर की बात करें तो जिसको वहाँ की स्थानीय भाषा में आमेश कहा जाता है और साइंटिफिक लैंग्वेज में इसको हिप्पोफाइसाइलिफोलिया कहा जाता है। तो ये एक दूसरा ऐसा प्लांट है जिनमें आपको न्यूट्रिशन की मात्रा काफ़ी देखने को मिलेगी और ये काफ़ी ज़्यादा जो है यूज़ भी किया जाता है वहाँ की स्थानीय जनता के द्वारा। दूसरे सेक्शन में, इस पार्क के आपको दूसरे सेक्शन में यहाँ पे आपको जो है वो देखने को आ, मिलेगा अष्टवर्ग, अष्टवर्ग की प्रजातियाँ यहाँ पे शामिल है, ठीक है। दूसरे सेक्शन में अष्टवर्ग, ये अष्टवर्ग प्रजातियाँ आपको देखने को मिलेगी। देखो ये अष्टवर्ग क्या होता है, ये बिल्कुल आठ हर्ब्स यानी आठ जड़ी बूटियों का एक ग्रुप होता है जो कि हिमालय रीजन में ही पाई जाती हैं। अब ये आठ जड़ी बूटी कौन कौन सी हैं, देखो रिद्धि, जीवक, वृद्धि, ऋषभक, केशर, काकोली, मैदा, महामैदा, ये सारी आठ जो ये जड़ी बूटी है इनका एक ग्रुप होता है जिनको हम क्या बोलते हैं, अष्ट वर्ग कहते हैं। क्या कहा जाता है, अष्ट वर्ग कहा जाता है। देखो इनमें से ये सारी की सारी आपको ना जो च्यवनप्राश जिससे बनता है वहाँ आपको इन सारी जड़ी बूटी देखने को मिलेगी, वहाँ इनका इस्तेमाल किया जाता है। इनमें से जो चार जो जड़ी बूटी है वो जो है लिली परिवार से आती है और चार जो है वो ऑर्किड परिवार की आती है। इनमें काकोली जो है, ऋषभक जो है, चीर काकोली, ये सब कैसी हैं, एक दुर्लभ प्रजाति हैं और बाकी जो है वो कोई आम नहीं है, बहुत ईजिली वो नहीं मिलती है। तीसरे भाग में आपको मिलेगा ससोरिया स्पीसीज। ससोरिया स्पीसीज बिल्कुल आपको ध्यान होगा कि आ, उत्तराखंड का जो राज्य पुष्प है जिसका नाम है ब्रह्म कमल, क्या नाम है, ब्रह्म कमल, जिसको साइंटिफिक नाम है जिसका सोसोरिया अबवेल्टा, बिल्कुल इसका क्या है साइंटिफिक नाम सोसोरिया अबवेल्टा, इसी प्रजाति से आता है ये, ठीक है। तो ये भी आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। इसके साथ साथ इसकी और भी जो प्रजातियाँ जैसे फेन कमल, नील कमल, कूट, ये भी आपको यहाँ पे इस पार्क में देखने को मिलेगी। इस पार्क के चौथे सेक्शन में जो फोर्थ सेक्शन है, यहाँ पे आपको जो है मीठा विष, आतिश, चोरू और वन खक, वन ककड़ी, वन ककड़ी, ये सब आपको यहाँ पे जो है वो यहाँ पे देखने को मिलेगी, जो उसका चौथा भाग है। इनमें जो अतीश, मीठ विष और वन ककड़ी, ये सबसे महत्वपूर्ण औषधि जड़ बूटियां हैं। इसके अलावा जो थूनर होता है, जिसके पेड़ की छाल से कैंसर की दवाई बनती है, कैंसर की दवाई बनती है, तो वो भी यहाँ आपको देखने को मिलेगी। तो दोस्तों ये पार्क अपने यहाँ पे बहुत ज़्यादा मतलब महत्वपूर्ण है और ख़ासकर उत्तराखंड के लिए तो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है कि इस तरह के पार्क जो है हमारे स्टेट में डेवलप किए जा रहे हैं। तो अब आपको होप कि समझ आ गया होगा कि इस पार्क को हाई एल्टीट्यूड पार्क क्यों कहा गया है।
Because of the high altitude region, क्योंकि एक हाई एल्टीट्यूड रीजन में इसको डेवलप किया गया, इसी वजह से इसको जो है हाई एल्टीट्यूड पार्क कहा गया है। Mana में ये स्थित है। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching video.